नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। Kangna Ranaut का अपमान क्यों, आरजे रौनक की चैनल की ओर से वीडियो है।
तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। आशा करेंगे पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते
जो कोई भी मुझे जानता है वो अच्छी तरह से जानता है कि मैं कभी भी किसी भी महिला के खिलाफ व्यक्तिगत भद्दी और भोंदी टिप्पणी कर ही नहीं सकती हूं। मैं इसकी घोर विरोधी हूं।
स्मृति ईरानी एक औरत के नाम पर भी धब्बा है, मंत्री होने के नाम पर तो धब्बा है ही।
हैं। यार।
क्यों कर दी?
दोस्तों, Kangna Ranaut को बीजेपी ने चौबीस मार्च को हिमाचल के मंडी से लोकसभा का टिकट दिया तो लोगों को बहुत हैरानी नहीं हुई, क्योंकि कंगना देश की जानी मानी शख्सियत है। उन्हें अपनी एक्टिंग के लिए चार नेशनल अवार्ड्स मिल चुके हैं, कई फिल्म फेयर अवार्ड जीते हैं उन्होंने, पद्मश्री जैसे नागरिक सम्मान से वो सम्मानित हैं। कंगना शुरू से ही नेशनलिस्ट मुद्दों पर बात करती रही हैं, सोशल मीडिया पर पोस्ट करती रही हैं। इसी वजह से कुछ लोग उन्हें पहले से ही बीजेपी का सपोर्टर बताते रहे हैं और इसी वजह से उन्हें कई बार भला बुरा भी सुनना पड़ा है। मगर चौबीस मार्च को मंडी से टिकट मिलने के बाद कंगना के लिए जो कुछ कहा गया उसने पूरे देश की पॉलिटिक्स को शर्मसार कर दिया। कांग्रेस नेता Supriya Shrinate के इंस्टा अकाउंट से कंगना की एक तस्वीर के साथ कैप्शन लिखा गया, क्या भाव चल रहा है मंडी में, कोई बताएगा?
My
Kangana की इस तस्वीर के उस पोस्ट में आगे कुछ सब्जियों की पिक्स भी डाली गई। मतलब पोस्ट ये कहने की कोशिश कर रही थी कि जिस तरह मंडी में सब्जियां बिकती हैं उसी तरह कंगना भी बिक गई, और इस तरह मंडी में कंगना के बिकने की बात करके वो पोस्ट सीधे सीधे कंगना को प्रोस्टिट्यूट बताने की कोशिश कर रही थी। देखिए, पॉलिटिक्स में छींटाकशी चलती है, टांग खिंचाई भी होती है, कभी कभी हदें भी पार हो जाती हैं, मगर किसी महिला की मौज लेने के चक्कर में आप सीधे सीधे उन्हें वैश्या ही बता दें, ये तो हद दर्जे का घटियापन है। हो सकता है पोस्ट करते वक्त यह सोचा गया हो कि लोग कहेंगे कि वाह क्या शानदार सेंस ऑफ ह्यूमर है, देखो सुप्रिया जी ने कपिल शर्मा को भी फेल कर दिया। मगर वो पोस्ट इतने निचले दर्जे की थी, सोशल मीडिया पर वायरल होते ही बवाल हो गया। इसका criticism बढ़ा तो सुप्रिया जी ने यह बोलते हुए खुद को डिफेंड करने की कोशिश करी कि मेरे हैंडल के कई सारे एडमिनिस्ट्रेटर हैं, उन्हीं में से किसी ने यह पोस्ट किया है। मतलब एक्सीडेंट हो गया तो पता चला कि गाड़ी भाई का ड्राइवर चला रहा था। सुप्रिया जी ने क्लेम किया कि मैं कभी ऐसी भाषा का इस्तेमाल नहीं करती, और जैसे उन्होंने ये कहा उनके विरोधियों ने ये वीडियो आगे कर दी।
कि मैं किसी भी सूरत में सार्वजनिक जीवन में भद्दी भोंडी व्यक्तिगत टिप्पणियों के खिलाफ हूं। न मैंने ऐसा कभी किया है और न मैं कर सकती हूं।
चुप जोकर कहीं का। ये देखिए बोला बदतमीज आदमी, तुम दो कौड़ी के नाली के कीड़े हो। अरे नाली के कीड़े, चुप हो जा नाली के कीड़े। क्या बोल रहे हो ये तुम, नाली का कीड़ा।
अच्छा, ऐसा नहीं है कि कंगना को लेकर इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करने वाली सुप्रिया जी, या यूं कहें कि उनका इंस्टा हैंडल कोई इकलौता था। गुजरात से एक और कांग्रेस नेता ने कंगना को टिकट मिलने की खबर पर जो लिखा है वो मैं पढ़ भी नहीं सकता। मतलब तुक बिठाने के चक्कर में नेताजी को यह भी नहीं पता चला कि वो क्या लिख गए।
वो भी आया हरीश।
उनके लिखे पर स्यापा मचा तो बाद में पता चला कि सुप्रिया जी की तरह उनकी गाड़ी भी ड्राइवर चला रहा था।
एक नंबर के फ्रॉड हैं।
और तो और हिंदी की वरिष्ठ साहित्यकार शिवानी की बेटी और वरिष्ठ पत्रकार मृणाल पांडे ने भी कंगना को लेकर उसी जबान का इस्तेमाल किया जैसी भाषा का इस्तेमाल सुप्रिया श्रीनेत के अकाउंट से किया गया था। और उनके इस पोस्ट पर जब लानत मलानत हुई तो दुनिया की नजरों से बचकर उन्होंने भी चुपचाप उसे डिलीट कर दिया।
Whenever you disrespect a woman, your your destruction is definitely for sure guaranteed.
ध्यान देने वाली बात यह है कि हम यहां जिन भी लोगों का जिक्र कर रहे हैं ये कोई ट्रोल या सामान्य आदमी नहीं है। यहां एक महिला है जो कांग्रेस की सोशल मीडिया विंग की चेयरपर्सन है, दूसरी महिला देश की बड़ी संपादक रही है। ये देखकर बड़ी तकलीफ होती है दोस्तों कि ये लोग उन पदों पर हैं या रहे हैं जहां इन्हें बाकी लोगों को ये बताना होता है कि आपको अपनी जबान कैसे रखनी है। मगर जब इन लोगों को खुद ये नहीं पता कि किसी की आलोचना करते हुए उसके कैरेक्टर पर टिप्पणी नहीं करनी होती, तो ये लोग खुद दूसरों को क्या ही ज्ञान देते होंगे, बताइए।
When they try to be funny, they look stupid.
देखिए, इंडियन पॉलिटिक्स में मर्द तो महिलाओं पर ऐसी ओछी टिप्पणियां करते ही रहे हैं, इसका लंबा इतिहास रहा है। मगर जब औरत होकर, वो भी कामयाब औरत होकर, अगर आप खुद दूसरी औरत पर इस तरह की गंदी भाषा का इस्तेमाल करेंगे तो आपसे बड़ा औरतों का दुश्मन और किसे कहा जाएगा।
अगर चलते भी हैं, सांस भी लेते हैं ना, तो तो कुछ लोगों को दिक्कत होती है।
खैर, इससे पहले कि हम मामले की और गहराई में जाएं और आपको बताएं कि इंडियन पॉलिटिक्स में महिलाओं को लेकर आज तक क्या कुछ कहा गया है, किस किस पार्टी के नेता इसमें शामिल रहे हैं और विदेश में ऐसे कौन से मशहूर मामले हुए हैं जिसमें महिला पॉलिटिशियंस के खिलाफ बयान देने के बाद नेताओं को अदालत से सजा तक मिली है। इससे पहले कि हम इन सारे पॉइंट्स की गहराई में जाएं और उस पर अपना ओपिनियन दें, मैं आपको बता दूं आप भी अपना ओपिनियन देकर ढेरों पैसे कमा सकते हो। कैसे? प्रोबो ऐप डाउनलोड करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप अलग अलग टॉपिक्स पे, जैसे हम अभी पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं, ऐसे ही आप पॉलिटिक्स, क्रिकेट, मौसम, क्रिप्टो, अलग अलग टॉपिक्स पर सिर्फ हां या ना में अपना ओपिनियन देकर ढेरों पैसे कमा सकते हो। जैसे आज दिल्ली और राजस्थान का मुकाबला है I P L में, क्या लगता है आज दिल्ली राजस्थान के सामने जीतेगी? क्या डेविड वार्नर पचास या उससे ज्यादा रन बना पाएंगे राजस्थान के सामने? यस या नो में अपना ओपिनियन दो और I P L के आसान से सवालों का जवाब देकर जीतो लाखों रुपए, मर्सिडीज और महिंद्रा थार के अलावा और भी प्राइजेस, और जीतने के बाद उसे आसानी से विड्रॉ भी कर सकते हो। क्या समझे? डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, जल्दी से जाइए, प्रोबो ऐप डाउनलोड करिए, उस पर क्लिक करके अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, आज से सात साल पुरानी बात है, यूरोप के संसद में एक सांसद ने बयान दिया कि महिला सांसदों को मर्दों के मुकाबले कम पैसा मिलना चाहिए क्योंकि वो कमजोर, शरीर से छोटी और कम अकल होती है। उस बयान के बाद उस सांसद को फौरन सस्पेंड कर दिया गया और उसी वक्त उसके सारे अलाउंसेस रोक दिए गए। मतलब उससे उसका पद भी छीन लिया गया और उसकी सैलरी भी, क्योंकि उसने महिलाओं को लेकर ऐसा बयान दे दिया था जो औरतों की डिग्निटी के खिलाफ था। अब आप भारत में आ जाइए। जब भी महिलाओं की सेफ्टी की बात होती है, संसद में उनको बराबर हक देने की बात होती है या फिर किसी महिला पॉलिटिशियन की बात होती है, तो ये लोग सीधे सीधे महिलाओं का चरित्र हनन करने लग जाते हैं। आपको याद होगा समाजवादी पार्टी के पूर्व अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव रेप पर बोलते हुए उन्होंने कहा था कि लड़कों से गलती हो जाती है।
क्या रेप में फांसी दी जाएगी?
तीन लड़के हैं, गलती हो जाती है तो तीन को भी फांसी दे दी बम्बई में।
मतलब रेप जैसे घिनौने अपराध को उन्होंने गलती कहकर बहुत छोटा बता दिया, जैसे किसी के हाथ से पानी का ग्लास छूटकर टूट गया हो। उन्हीं की पार्टी के एक और नेता ने कहा था कि अगर कोई शादीशुदा या कुंवारी महिला किसी आदमी के साथ बाहर जाती है तो उसे सूली पर टांग देना चाहिए, फिर चाहे वो अपनी मर्जी से गई हो या बिना मर्जी के। दो हज़ार बारह में दिसंबर के महीने में गैंगरेप के बाद दिल्ली में महिलाओं ने बड़ी संख्या में सड़कों पर आकर विरोध प्रदर्शन किया था। उस प्रदर्शन पर उस वक्त एक कांग्रेस नेता ने कहा था कि ये सब मेकअप करके खुद को लीप पोत कर आई औरतें हैं जिन्हें असलियत के बारे में कुछ नहीं पता।
गैंगरेप के विरोध में हुए प्रदर्शनों पर बेहद गैर जिम्मेदाराना टिप्पणी की है। उन्होंने कहा है ये प्रदर्शन किसी पिंक रेवोल्यूशन की तरह लगते हैं जिनमें तमाम सजी सवरी महिलाएं दो मिनट की शोहरत पाने के लिए शिरकत करने पहुंच जाती हैं।
इसी तरह कांग्रेस के एक नेता यूसुफ भट्ट ने लड़कियों के मुद्दे पर कहा कि बिन ब्याही लड़कियां मां बाप के लिए बोझ होती हैं। मेरी बेटियां अभी पढ़ रही हैं और उनकी शादी होनी है और वो भी मेरे लिए बोझ ही है। जी हां, ये बात एक पढ़े लिखे राजनेता ने खुद अपनी बेटियों के लिए कही है।
बेटी तो बोझी है ना, शादी है ना, शादी करनी है ना।
अब आप अंदाजा लगाइए कि दूसरों की बेटियों और बहनों के लिए तो पता नहीं ये लोग क्या नहीं बोल जाते। कान बंद मत करिए, हेलो, अभी और सुनिए। दो हज़ार बारह में गुजरात चुनाव के नतीजों पर चल रही एक टीवी बहस के दौरान कांग्रेस सांसद संजय निरुपम ने स्मृति ईरानी जी के लिए कहा था कि कल तक आप पैसे के लिए ठुमके लगा रही थी और आज आप हमें राजनीति सिखा रही हैं, है? यही नहीं, अभी और सुनिए। दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस नेता श्री प्रकाश जायसवाल ने भरी पब्लिक मीटिंग में कहा था कि बीवी पुरानी हो जाए तो मजा देना बंद कर देती है। मतलब जैसे बीवी ना हो गई, च्युइंगम हो गई, जो थोड़ा चबाने पर मीठी लगनी बंद हो जाती है तो हम उसे थूक देते हैं। क्या बात है, जियो मेरे लाल।
जैसे जैसे समय बीतता है पत्नी पुरानी होती चली जाती है, वो मजा नहीं रहता है।
तृणमूल कांग्रेस के एक विधायक का बयान सुनिए। उन्होंने कहा था कि अगर कोई हमारी पार्टी के वर्करों की मां बहनों को कुछ कहेगा तो हमारे लड़के ऐसा बोलने वालों के घर में घुसकर उसकी मां बहनों के साथ दुर्व्यवहार करेंगे। आप देख रहे हैं, एक जनप्रतिनिधि चुना गया विधायक अपने विरोधियों को यह धमकी दे रहा है कि तमीज में रहो वरना मेरे आदमी तुम्हारी मां बहनों के साथ घिनौना काम करेंगे। मतलब उन्होंने जो कहा वो मैं बोल भी नहीं सकता यहां पर, हद है नीचता की। इसी तरह अमेठी से स्मृति ईरानी के जीतने के बाद कांग्रेस के कई नेताओं ने उनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया। कांग्रेस के एक नेता ने कहा कि स्मृति ईरानी तो अमेठी में ठुमके लगाने आती।
स्मृति ईरानी केवल आती हैं, लटके झटके देकर चली जाती हैं। वो निश्चित तौर से गांधी परिवार की सीट है और रहेगी।
तीन अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को पीपल्स रिपब्लिकन पार्टी के एक नेता ने स्मृति ईरानी के लिए कहा कि वो बड़ी बिंदी लगाती हैं और जब कोई औरत बार बार अपना पति बदलती है तो उसकी बिंदी का साइज बड़ा होता जाता है। इसी तरह जे डी यू के पूर्व अध्यक्ष शरद यादव तो अक्सर औरतों को लेकर ऐसे बयान देते रहे थे। पब्लिक रैली में उन्होंने राजस्थान की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को मोटी कहा। महिला आरक्षण के बिल पर उन्होंने औरतों को परकटी तक बोल दिया था और मजे की बात यह है दोस्तों कि औरतों को लेकर लगातार ऐसे बयान देने वाले शरद यादव को बेस्ट सांसद का अवार्ड भी मिला था। अब ऐसा नहीं है कि ऐसी उल जुलूल बयानबाजी में सिर्फ एक पार्टी के नेता शामिल हैं। बीजेपी नेता मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा था कि हमारी कुछ महिलाएं बिंदी लिपस्टिक लगाकर हाथ में मोमबत्ती लेकर ऐसे ही वेस्टर्न तरीके से विरोध कर रही हैं जैसे कश्मीर के अलगाववादी करते हैं। एक और बीजेपी लीडर दयाशंकर सिंह ने दो हज़ार सोलह में बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी के लिए जो कहा था वो मैं यहां बोल भी नहीं सकता। और भाजपा के नेता नरेश अग्रवाल ने सांसद जया बच्चन को नाचने गाने वाली तक बोल दिया था। और तो और जिन कंगना पर आज भद्दी टिप्पणी की गई है वही कंगना खुद एक वक्त अपनी ही इंडस्ट्री की एक्ट्रेस और कांग्रेस नेता उर्मिला मातोंडकर को सॉफ्ट पॉर्न स्टार तक कह चुकी।
Urmila Matondkar, she is a soft porn star. No, I know it's very blatant, but no, I want to ask you, she's not known for her acting for sure. What is she known for? For doing soft porns, right? If she can get a ticket, why won't I get a ticket?
दोस्तों अगर मैं ऐसे तमाम बयानों को एक एक करके एक एक करके यहां पढ़ने लगूं या आपको दिखाने लगूं तो शायद मैं नॉन स्टॉप एक हफ्ते तक बोलता ही रहूंगा। मगर मोटे तौर पर ये सारे बयान सुनकर कुछ बातें तो क्लियर हो जाती हैं। पहली बात कि नेता होने का मतलब होता है कि कैसे आप तीखी से तीखी बात भी ऐसे डिप्लोमेटिक तरीके से कहें कि अपनी मर्यादा न खोएं। मगर हमारे नेता लोग जिस तरह जरा जरा सी बात पर गाली गलौज पर उतर आते हैं, इससे यही पता लगता है कि उनमें से आधे से ज्यादा नेता नहीं है, सड़क छाप गुंडे हैं जो जैसे तैसे पॉलिटिक्स में तो आ गए मगर बोलना अब भी नहीं सीख पाए। दूसरी बात यह दोस्तों कि जब भी किसी औरत की आलोचना करनी हो तो सबको यही समझ में आता है कि सीधे सीधे उसके कैरेक्टर पर हमला कर दो। यही काम लोग ऑफिस में भी करते हैं। अगर कोई औरत तेजी से आगे बढ़ रही है तो सीधे सीधे उसे कैरेक्टरलेस डिक्लेयर करके यह बता देते हैं कि उसका तो फलाने से चक्कर है। और यही सब पॉलिटिक्स में भी होता आया है, चाहे स्मृति ईरानी हो या Kangna Ranaut, जो भी तेज तर्रार और इंटेलिजेंट महिला पॉलिटिक्स में आगे बढ़ती है उसके विरोधी बड़ी आसानी से उसका कैरेक्टर असैसिनेट कर देते हैं। और इसमें भी और बुरा तब लगता है दोस्तों कि महिला नेता भी दूसरी महिलाओं के बारे में इस तरह की बातें बोलने लगती हैं जैसा अभी सुप्रिया जी के अकाउंट से कहा गया। ऐसा कहने के पीछे सोच ये होती है कि अरे फला औरत तो सुंदर है, वो तो फिल्म इंडस्ट्री से है, तो वो तो अपने हुस्न का जलवा चलाकर ही आगे बढ़ी होगी। ऐसा कहने वाले ना ये भूल जाते हैं दोस्तों कि खुद उनके घर में भी तो बेटियां हैं, उनमें से कुछ मल्टीनेशनल कंपनियों में काम भी करती होंगी, खुद अपनी कंपनियां भी चलाती होंगी। अगर आपको दुनिया की हर कामयाब औरत चरित्रहीन लगती है तो क्या यही बात आप अपनी बहन और अपनी बेटी के लिए भी सुनना चाहेंगे क्या? इसका जवाब है नहीं, बिल्कुल नहीं। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि आधे से ज्यादा हमारी पॉलिटिकल जमात जो है वो अनपढ़ है और आपराधिक मानसिकता वाले लोगों से भरी पड़ी है। सांसद और विधायक बनने के बावजूद इन्हें छोटे छोटे मुद्दों की समझ नहीं होती। अपने विरोधी को घेरने के लिए ये मुद्दों को पढ़ते ही नहीं है, उसे क्रिटिसाइज करने के लिए इशू की बात करते ही नहीं है। इन्हें सबसे आसान लगता है कि सामने वाले को गरिया दो, गाली दे दो, सामने मर्द है तो उसे करप्ट बता दो, भ्रष्ट बता दो, सांप्रदायिक बता दो, और अगर सामने कोई औरत है तो उसे चरित्रहीन बता दो, कैरेक्टरलेस बता दो। इसके अलावा इन्हें कुछ और आता ही नहीं है। दोस्तों एक इंटरनेशनल research के मुताबिक दुनिया के डेवलप्ड देशों में भी महिला पॉलिटिशियंस को लेकर एक तरह का ट्रस्ट डेफिसिट है। लोग उनकी कमिटमेंट पर वैसा भरोसा नहीं करते। इसमें जी सेवन देशों के अलावा भारत और कुछ अफ्रीकन कंट्रीज भी शामिल हैं। इतने लंबे टाइम तक जर्मनी की चांसलर रहने के बावजूद सिर्फ इकतालीस परसेंट जर्मन ही एंजेला मार्केल की लीडरशिप पर भरोसा कर पाए। न्यूजीलैंड की पीएम जसिंडा आर्डन ने कोविड के समय बहुत शानदार काम किया, मगर बाद में जब उन्होंने यह कहते हुए अपने पद से इस्तीफा दे दिया कि वो बहुत ज्यादा थकावट महसूस कर रही हैं, बर्नआउट फील कर रही हैं, तो कुछ लोगों ने उन पर भी सेक्सिस्ट comment किए। तब यह कह कहकर उनकी आलोचना की गई कि क्या महिलाएं इतने बड़े पद पर बैठने लायक हैं भी या नहीं। देखिए, ये सच है कि विकसित देशों में हमारे यहां की तुलना में हर फील्ड में महिलाओं को लेकर नजरिया थोड़ा उदार है, लेकिन यह भी सच है कि महिलाओं का, या यूं कहें कि महिला पॉलिटिशियंस को लेकर वहां भी बायस्ड कम नहीं है। मगर हमारी चिंता या कंसर्न अभी यह है कि महिला आरक्षण बिल संसद में पास हो चुका है। हो सकता है अगली लोकसभा के वक्त संसद में आपको तैंतीस परसेंट महिलाएं दिखाई दे, मगर जिस देश की पॉलिटिक्स में महिलाओं के लिए इतने भद्दे शब्दों का इस्तेमाल होता है, उनके कैरेक्टर पर ऐसे भद्दे कमेंट्स किए जाते हैं, क्या सच में वहां महिलाएं पॉलिटिक्स में आना भी चाहेंगी या नहीं? बाकी कंगना वाले इस पूरे मुद्दे पर आपका क्या कहना है comment करके जरूर बताइएगा। ये वीडियो अगर आपको सही लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा, इसे जरूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों, यारों और रिश्तेदारों से। और आप इस वीडियो के बारे में अपनी ओपिनियन देना चाहें तो comment बॉक्स खुला हुआ है। और एक बार फिर मैं आपको बता दूं, अगर आप अपनी ओपिनियन देकर पैसे कमाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में प्रोबो ऐप का लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड करेंगे तो आपको welcome bonus भी मिलेगा, कई सारे टॉपिक्स मिलेंगे। सिर्फ येस या नो में आप अपनी ओपिनियन दीजिए और ढेरों पैसे आपके हो सकते हैं। जाने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, फेसबुक पे देख रहे हो तो हमारे पेज को जरूर लाइक करिएगा। अपना ख्याल रखिए, जल्दी मिलते हैं, जय हिंद।
सो thank you दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। और देखो भाई, ये तो जो रौनक भाई ने बताया ये सभी सत्य है और ये एज ए वीडियो प्रूफ के साथ आपको दे दिया गया है।
हाँ।
देखो ये तो बहुत कुछ होता ही रहता है, आ, हम इसको नॉर्मल वे में लेते हैं, लेकिन यह ऐसी भद्दी टिप्पणियां करने का मेरे हिसाब से गलत भी है और एक अपमानजनक बातें भी हो सक है ये।
हम्म। हम्म।
देखो,
हम्म और एक औरत हो के औरत के लिए गलत बात बोलना वो तो बहुत ही गलत है।
और ये Kangna Ranaut की जो फोटो है बहुत पुरानी फोटो है, ये ये अभी की लेटेस्ट नहीं है, ये उसके इंस्टाग्राम अकाउंट में देखो, बॉलीवुड स्टार है, उसके इंस्टाग्राम अकाउंट पे बहुत सारे प्रमोशन करते रहते हैं, कपड़ों का है, उसके अलावा कॉस्मेटिक प्रोडक्ट है, उसके अलावा हेल्थ रिलेटेड प्रोडक्ट है, बहुत सारे प्रोडक्ट है जिसका प्रमोशन करते रहते हैं। तो उसमें भी यार ऐसे वर्ड यूज कर देना। और ये Supriya Shrinate को तो भाई हमने बहुत सारे डिबेट में देखा है, ये बोलते ना मैं कभी ऐसी भद्दी टिप्पणी नहीं करती, मैं कभी कुछ गाली नहीं बकते।
हाँ। हाँ। हाँ।
भाई हम हमारी खुद की चैनल में आप जाके देखिए, हमने डिबेट रिलेटेड वीडियो कई सारी हुई डाली हुई है, आप जाके जरूर देखिए Supriya Shrinate की वीडियोज होगी तो आपको उसमें आपको एज ए प्रूफ उसमें भी आपको मिल जाएगा।
हाँ।
गाली में तो कोई लिमिट ही नहीं है, बिल्कुल।
हाँ, कुछ भी बोल दे।
मतलब जब वो बोलते तभी उसको पता ही नहीं कि भाई हम जो बोल रहे हैं वो लाइव जा रहा है, पूरी पब्लिक सुन रही है भारत की।
हाँ।
कुछ भी हो, अभी इस सारी टिप्पणियों पे तो भाई वो तो राजनेता है, कुछ भी बोलते हैं, वो हमें नहीं कुछ लेना देना, लेकिन स्त्रियों के बारे में यार मत बोला करो। आप देखो ये सारी बातें बोलते हो तो मेरे को एक चीज समझ में नहीं आती, क्या ये लोग जो बोलते हैं उसके घर में नहीं होंगे फीमेल, मतलब माँ होगी, दादी होगी, बेटी होगी, यार कुछ शर्म नहीं है ना।
हम्म। हाँ, उसको, हाँ उसको कुछ किसी ने ऐसा बोला तो उसको कितना मतलब प्रॉब्लम होगा।
अरे वो जो भी, वो किसी की बेटी तो है, वो कोई भी हो, किसी की बेटी होगी, किसी की बुआ होगी, किसी की मासी होगी, किसी की माँ होगी, किसी की बहू होगी, या किसी की पत्नी भी होगी।
हम्म।
तो क्या आपके घर में जो औरतें हैं क्या वो कुछ अलग है?
हम्म।
यार बोलने से पहले हमें सोचना चाहिए। मैं ऐसा नहीं, और उसमें भी कोई औरतें बोलती है तब तो भाई पूरा मतलब भरोसा ही उठ जाता है कि एक औरत औरत की इज्जत नहीं करती।
हाँ।
समझ में आता है कि कहीं कभी कभार ये हम जेंट्स की टिप्पणियां बहुत उठती है, कभी कभार गलती करते हैं लोग तो टिप्पणियां होती है, समझ में आता है, गलती समझ में आती है, लेकिन इसमें क्या गलत था भाई, इसमें कुछ चीज गलत नहीं थी।
हाँ, उसको मतलब भाजपा ने टिकट दिया तो उसमें क्या गलत है?
बस वही गलत है कि भाजपा ने टिकट क्यों दे दिया।
हम्म। ले।
अब उसको पता है कि Kangna Ranaut के पास इतनी बड़ी फॉलोइंग है, ठीक है, वो तो सीट उसकी पक्की कंफर्म है।
हम्म। वो जाना माना चेहरा और मतलब है, उसको कितने सारे अवार्ड्स मिले हैं, मतलब वो पुरस्कार भी मिला है उनको, सब कुछ।
बिल्कुल भाई, किसी की सोच तो हम नहीं बदल सकते हैं, लेकिन इतना प्रयत्न जरूर कर सकते हैं कि कभी भी कोई भी चीज आप जब मीडिया में या तो कहीं पे भी बोलते हो तब आपके घर के सामने जरूर देख के बोलने का, बस।
हम्म। और अब ये सब जितने जितने भी मतलब ये सब गलत टिप्पणी की उसको तो फिर ट्वीट तो डिलीट ही करना पड़ा ना, मतलब जलील ही होना पड़ा ना, तो फिर ऐसा करते ही क्यों है?
Supriya Shrinate तो बहुत जलील होंगे क्योंकि
हाँ, और वो तो बोल रहे हैं कि मैंने नहीं, मेरे ट्विटर हैंडल।
उन्हीं ने तो स्टार्ट किया।
हाँ।
देखो भाई, ट्विटर हैंडल किस आपने किसी को भी हैंडल करने दे दिया है तो बट वेरीफाइड तो आप करते होंगे ना, क्योंकि जैसे हम छोटे मोटे होते हैं लोग तो हम हमारा ट्विटर हैंडल को भी यूज करता है तो हमारे ट्विटर से इतना फर्क नहीं पड़ता जितना कोई जाना माना चेहरा हो उसके ट्विटर या तो उसके इंस्टाग्राम से फर्क पड़ता है, क्योंकि उसके पास इतनी बड़ी फैन फॉलोइंग होती है, तुरंत पोस्ट वायरल होती है, ठीक है।
हाँ। हाँ, तो ऐसे ही थोड़ी पोस्ट मतलब डाल देते हैं वो लोग। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सब कुछ बहाने होते हैं, क्योंकि देखो बड़े लोग होते हैं उसके ट्विटर हैंडल तो होते हैं, लेकिन उसके पर्सनल मैनेजर भी होते हैं जो इन सारी चीजों पे ध्यान रखते हैं भाई।
हाँ।
तो मतलब कुछ भी दुनिया को बनाना ये
हम्म फिर फिर हाँ, फिर तो मतलब कुछ तो बोलना ही पड़ेगा अभी, सिकंजे में फंस गए तो।
बिल्कुल। तो क्या Supriya Shrinate है प्रवक्ता है कांग्रेस? अब देखो अभी समझ में आ गया ना कांग्रेस को क्यों लोग वोट नहीं दे रहे, तो इसीलिए।
हाँ।
बाकी दोस्तों वीडियो को यहाँ पे समाप्त करते हैं, आपसे विदाई लेते हैं, मिलते हैं और एक नए वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।